harda की पटाखा फैक्ट्री में जो ब्लास्ट हुआ उसके बाद TV9 Bharatvarsh ने जो फैक्ट्री का मालिक था राजू अग्रवाल, उसके ठिकानों की, उसकी अवैध फैक्ट्रियों की पड़ताल की और इस पड़ताल में क्या कुछ सामने आया है वो सारी चीज़ें हम आपको दिखाने जा रहे हैं। ये तस्वीरें आप देखिए, harda से आप तस्वीरें देख रहे हैं और ये राजू अग्रवाल जिसकी वजह से इतना बड़ा धमाका हुआ, इतने लोगों की जान गई, इस तरह से कई फैक्ट्री संचालित कर रहा था। ये जो दूसरी फैक्ट्री देख रहे हैं इसका लाइसेंस भी निरस्त है। इस बात की पुष्टि खुद आईजी इरशाद वली ने भी की थी। और अभी आप देखिए कि खुले में ये बारूद पड़ा हुआ है और यहाँ पर भी किसी भी तरह का कोई भी बड़ा हादसा किसी भी वक्त हो सकता है, क्योंकि एक चिंगारी की ज़रूरत है इस बड़े धमाके को। आप देखें कि कई किलो टन यहाँ पर ये बारूद, ये बम रखे हुए हैं। गांव वाले भी यहाँ पर पहुँचे हैं और जितने कर्मचारी हैं यहाँ पर इस पूरे फैक्ट्री में काम करने वाले, वो यहाँ से भाग चुके हैं। तो कुल मिलाकर आप देखिए कि किस तरह से ये खेल चल रहा था। एक के बाद एक लाइसेंस जो है उसकी परमिशन लेना, निरस्त हुए, फिर से परमिशन ले लेना। अब ये जांच का विषय है कि आखिरकार इससे संरक्षण कौन दे रहा था? क्या कोई नेताओं का संरक्षण मिल रहा था? क्या अधिकारियों से किसी तरह की कोई साठगांठ थी? क्योंकि अगर जो शख्स जेल जा चुका है वो भी इस तरह के फर्जीवाड़े में, अवैध फैक्ट्रियों के इस कारोबार में, उसके बावजूद भी उसे फिर से परमिशन देना, फिर से लाइसेंस देना और इतनी सारी गड़बड़ियों के बीच ये फैक्ट्री लगातार चलती रही। तो तमाम तरह के सवाल हैं, हालांकि ये सब जांच का विषय है, मगर इसके बावजूद इस तरह से फैक्ट्रियां चल रही थी। अभी तक पुलिस प्रशासन यहाँ पर नहीं पहुंचा है कि कम से कम ये जो खुले में बारूद पड़ा हुआ है इसे ही एक जगह पर रख दिया जाए। कैमरा पर्सन यशवंत के साथ शुभम गुप्ता, TV9।